Hello Everyone, Welcome to Lakshy Air Force तो Air Force ने notification release कर दिया है वेकेंसी आगे यह बहुत ही जल्द online होने लगेंगी I hope कि आप लोगों की तैयारी मेरी absence में भी बहुत अच्छी चल रही होगी लेकिन फिर भी मैं आप लोगों की तैयारी को enhance करने के लिए बोस्ट करने के लिए एक नई सीरी चलाने जा रहा हूँ इसमें क्या है कि मैं कुछ selective questions लोगा जो questions आप कोई भी practice set उठाएंगे तो यह questions आपको मिलते ही है जैसे ही आप वीडियो को देखेंगे तो आपको realize होने लगेगा कि हाँ यह questions बागई में बहुत important है उसके लिए आपको patience के साथ सेरीज को अच्छे से follow करना है ठीक है like, share, subscribe यह सब कर दिया करो बिना कहें तो start करते हैं वीडियो को फर्स्ट question है निमने लिखित में चार options आपको दिये गए हैं पूछा गया है सबसे दुरवल बल कौन सा है तो इसके लिए आपको एक understanding बहुत जरूरी है सबसे पहले समझ लेते हैं कि क्या होता है प्रवल नाब किये बल क्या होता है जो छोड़ छेड नाब किये या gravitational force या क्या होता है electromagnetic force अगर आप समझ लेते हो तो इससे related कितना भी गुमादे questions को आप से गलत नहीं होगा जितने variation होंगे सब ही समझते हैं start करते हैं तो इनका क्या होता है इन चारो forces का जो आप इच्छिक प्रवलताएं होती है उनका आप ratio याद रखना 1 is to 10 to the power minus 2 is to 10 to the power minus 13 is to 10 to the power minus 43 प्रवल नाब कीवल ठीक है फिर वल नाब कीवल विद्धु चुमकीवल छेड नाब कीवल गुरूत्वी वल ठीक है फिर वल नाब कीवल ध्यान से देखना फिर वल नाब कीवल 1 और Electromagnetic force 10 to the power minus 2 छेड़ नाब की बल 10 की power minus 13 और गुरत्वी बल ये तो इस question का answer तो हो जाएगा गुरत्वी बल लेकिन इससे related कितने और questions पूछे जा सकते हैं अब मैं अभी को क्या है अलग-अलग questions नहीं लिखे हैं बस आपको बताना है तो information आप consultation के साथ सुनना एक वार question पूछा गया था कि प्रवल नाब की बल दुरवल नाब की बल से कितना गुना है option में थे 10 की power 13 गुना 10 की power 43 गुना ऐसे थे तो अब आपको पता है कि अगर आपको ये जो है या उनका आपेचिक अनुपात पता है अगर तो आप बता सकते हो कि प्रवल नाब की बल दुरवल नाब की बल से 10 to the power 13 गुना है ठीक है नमबर एक और ये confusion होती कि गुरुत्वी बल बड़ा चोटा होता है कि छीड क्योंग ये छीड होता है ना तो सबसे छीड यही समझने लग जाते है तो नहीं गुरुत्वी बल सबसे दुरवल होता है ठीक है अब एक वार ये समझ लेते हैं कि ये होते क्या है जो क्या होता है कि देखो प्रवल नाब की बल और दुरवल नाब की बल इनमें आपको थोड़ा डिफ्रेंस समझ लेना चाहिए क्योंकि इस पर भी कुश्चन पूछा गया आपको बताऊंगा कैसे तो जो आपके जो आपका नुकलियर होता है नाबिक होता है आपको पता है इलेक्ट्रों उसके बाहर चक्रण करते रहते हैं उसके नुकलियर में जो नाबिक में जो नुट्रों और प्रोटों होते हैं वो आपस में एक अट्रेक्शन फोर्स से बंदे रहते हैं वो क्या होता है तो वही जो होता है वो प्रबल नाबिकी बल होता है ठीक है इसके वर्ड्स से भी आप समझ सकते थे वो कैसे framing करता है वो examiner जाने आपने समझ लिया कि क्या difference होता है basic और एक पूछा जाता है कि इन चारों में ऐसा कौन सा force है वैसे तो ये सबी आकरसड प्रकरतिकी होते हैं लेकिन ऐसा कौन सा है जो आकरसड as well as प्रतिकरसड यानि कि attract भी करे और repel भी करे एसा कौन सा force है तो वो केवल electromagnetic force यानि कि बिद्दुच चुम्बी की बल होता है वो केवल ऐसा बल होता है जो attract भी करता है और repel भी करता है ठीक है यानि कि उसमें आकरसड और प्रतिकरसड दोनों की प्रकति होती है वो गुरुत्वी बल है एक बार ये पर पूछा गया था कैसा है ये संरच्ची कंजरवेस संरच्ची होता है ठीक है ये इस तरह से पूछा गया तो इस तरह से आप वो ratio याद रखना जो मैंने बताया था 1 is to 10 to the power minus 2 minus 13 minus 38 ठीक है तो I hope आप लोगों को यहां से जो information देखो लिखते भी जाया करो यार ठीक है क्योंकि अगर आप notes नहीं बनाते हो तो आप अपने साथ धोका कर रहे हो क्योंकि human की एक वो होती है human mind की कि वो चीजों को भूलता जल्दी है क्योंकि और जरूरी भी है नहीं तो वो पागल हो जाएगा तो उसको recall कर जाए जब आप एक्जाम देने जाओ से एक दो दिन पहले ठीक है next question है इसमें भी एक questions के तरू मैंने आपको कई information देने की कोशिस की है आईए देखते हैं आपको match the following है इस तरह से question आता है और force का फैबरेट pattern है question इस तरह का जरूर मिल जाता है तो पहले तो समझ लेते हैं आप देखो इसमें से क्या है जैसे यंग है तो यंग का प्रत्यास्ता आप easily बता दोगे कि यंग का प्रत्यास्ता होता है ठीक है और बेतार जो wireless टेलिग्राफी होती है वो मारकौनी ने खोज की थी ठीक है आइंस्टीन ने क्या किया था हैजनवर्ग ने अनिस्चित्ता क सिद्धान्त हाइजनवर्ग का निस्चित्ता का सिद्धान ठीक है और बोहर का क्वांटम सिद्धान्त है आप देखते जाना इसका फिर बाद में स्क्रीन सुट और एक कुशन है बिद्धुत धारा का चुम्ब की प्रभाव इसको क्या है कि यह औरे स्टेट ने किया था तहीं है और अब क्या बचा है अब बचा है आईइंस्टीन तो प्रकास विद्धुत प्रभाव की ब्याग क्या आईंस्टीन ने की थी अब इसका स्क्रीन सौट ले लो अब इसमें एक कंफ्यूजन हो रही होगी कि जो औरे स्टेट है यह बिद्धुत हरा का चुम्ब की प्रभाव कैसे है तो मैं आपको बता दू जो प्रिकास का बिद्दु चुम्ब की प्रभाव बिद्दु चुम्ब की सिद्धानत होता है वो मैक्स बेल ने किया था याद रखना प्रिकास का बिद्दु चुम्ब की सिद्धानत मैक्स बेल ने दिया था फैराडे ने दिया बिद्दुद्धुम्की प्रेरण थीक है मेरे बर्ट्स पे ध्यान देना बहुत ध्यान से देखना इस वेडियो को जिसमें किवल जितना लिखा है उतना ही जरूरी नहीं जो मैं बोल रहा हूं वो हर बात आपके वेपर के लिए बहुत इंपोर्टन्ट है तो क्या मैं बता करा χां कि मैक्स बेलने प्रिकास का विद्द्दो चुम्की सिदान दिया था पहराड़ इने विद्द्दुर्धुम्की प्रेरण नेक्स्ट कुश्चन है सरल लोलक के देखो ये परसंटेज तुरिटी का है कुश्चन और बहुत मैंने कराए भी है प्रिविएसली आप प्लेलिस्ट में देखोगे तो बहुत कंटेंट अबेलेवल है उतना डाइजेस्ट अगर आप कर लेते हो तो मतलब मुझे इतना कॉन् अगर मेरी प्लेलिस्ट अच्छे से देख लेते हो फिर भी ये कुश्चन मुझे टेक्निकल थोड़ा लगा तो मैंने इंक्लूड कर लिया है कि सरल लोलक है उसके प्रियोग में लोलक की लंबाई के मापन में त्रूटी है जो एरर है वो दो परसंट किये ठीक है और आवर यहीं रिलेशन होता है अब इस रिलेशन में अब यहां पर रूट का चक्कर है यार कैसे कैलकूरेट करेंगे बड़ा कन्फ्यूजन हो रही है तो क्या करते है इसका स्क्वेर कर देते हैं दोनों पच्छों का तो टी स्क्वेर इसकूल टू हो जाएगा फोर पाई स्क्वे यहां था तो वो यहां T square आ जाएगा तो आपको यह मिल गया अब जो constant term में उसे ignore कर दो L, L के मापन में कितने percentage की है दो percent की तो दो लिख लो ठीक है इसमें कोई power नहीं है तो एक है तो एक का गुणा क्या करें प्लस लगा दो अब नीचे वाले में क्या है T square है T square जी तो यहां आ गया T square का square आ गया जाता है मैंने बताया था और T का कितना है T की 3 है 3 लिख दिया ठीक है जो power है वो आ गया जाती तो 3 टूजा 6 प्लस टू 8 percent इसका right answer हो जाएगा अब देखो जो केवल first time percentage 3D का question देख रहे suppose आपसे कहता है कि गोले की 3D में 2 percent की 3D है ध्यान से सुनना गोले की 3D में 2 प्रत्सत की 3D है तो आयतन में कितने तो आयतन का सूत्र क्या होता है 4 बटे 3 pi RQ अब हमें constant चीजों को ignore कर देना होता है जो power है वो आगे आ जाती है तो RQ में 3 आगे आ जाएगा और R की कितनी है percentage त्रिज्या की 2 है तो आयतन की हो जाएगी 6 प्रत्सत परसंटेज त्रूटी यही अगर वो कह देता है त्रिज्या में 3 percent की त्रूटी है तो छेत्रपल में बताओ छेत्रपल होता है 4 pi R² अब 4 pi को ignore कर दो R² को ले लो तो R² का 2 आगे आ जाएगा और यह R का 3 तो यान की 6 percent तो इस तरह से चलता है formula में क्या होता है जो power होती है वो आगे आ जाती है तो अगर आपको percent maturity आपने नहीं की अच्छे से तो आप यह अच्छे से complete कर लेना एक questions usually पूछ लिया जाता है ठीक है next question है यह आपको दिया इसमें सार्थक अंकों की संख्या बतानी है अब यह question सबसे easy question है आज का include करने का reason की पता चले आपको एक touch मिले कि किन जोन से किन एरियास से question से examiner पूछ सकता है तो सार्थक अंक इसमें क्या होगा pause करो और इमानदारी के साथ बताओ किसका क्या होगा तो इसका जो होगा उसका 2 होगा अब कुछ इसमें 4 किय होगे तो मैं आपको बता दू point के बाद, point के बाद, decimal के बाद, decimal के बाद, जितने भी zero रहेंगे उसके पाद कोई digit रहेगा तो वो zero count नहीं किया जाते है ठीक है और उस digit के बाद अगर zero ही है केवल तो वो भी count नहीं किये जाते हैं लेकिन अगर बाई दबे 0.003 पर यहां पर 0.00 उन 0s के बाद अगर कोई digit आ गया है तो वो 0 बीच वाले count किये जाएगे तो यह 4 हो जाएगे यानि कि point के बाद अगर 0 है तब कोई digit है तो वो 0 नहीं लिए जाएगे उस digit के बाद अगर 0 ही है केवल तो वो 0 नहीं लिए जाएगे लेकिन अगर उन 0s के बाद कोई digit है तो वो count किया जाएगा सारता करन कमेंट ठीक है तो इसमें 2 हो जाएगे क्योंकि इसके बाद क्या है इस point के ब कुश्चन आपको बताने की कोशिस की है अब इस कुश्चन में भी आप लोग देखोगे कि कितने मैं आपको कौन से अब बताता हूँ ध्यान से सुनना एक बस्तू है 98 मीटर पर सेकंड के बेक से उपर फेक की जाती है ठीक है यदि गुरुत्वी तुरण का मान इतना है तो वह 10 सेकंड में इतनी मैग्समम हाइट पर जाएगी वह 5 सेकंड में इतनी हाइट पर जाएगी वह प्रत्वी पर 5 सेकंड में बापस आ जाएगी उसकी गती 5 सेकंड पर शाद इतनी रह जाएगी या कोई बस तू उपर फेकते हो तो आपसे वो पूछेगा कि किस बेलोट सिटी से फेक है कि maximum height पे जाए या कितने second बाद वो बापस आ जाएगी तो सबसे पहले यही सबसे important देख लेते हैं कि कितने second बाद वो बापस आती है तो जाना और आना ठीक है जाना और आना में अगर आप दो के होगे तो displacement 0 होना चाहिए यानि कि विस्थापन 0 होना चाहिए तो s is equal to क्या होता है ut plus half 80 square अब इसमें positive negative वाला देख लेते हैं जब कोई चीज उपर जाती है तो जो gravity होती है वो negative रखते हमेशा याद रखना और u यहाँ पर उपर जाएगी तो negative रखेंगे ठीक तो जब यह es 0 हो जाएगा क्योंकि जाना और आना displacement 0 u कितना है 98 मैनस का 98 into t t रखते हैं तो t suppose यहाँ 5 second रख देते हैं अगर options को चेक यहाँ से t रख देते हैं plus half a की value कितनी है 9.8 into t square जब इसमें cable t ही तो unknown दिख रहा है तो इसको calculate करोगी तो आपको मिलेगा 10 second लिकन यहाँ पर दिया है 5 second तो यह wrong हो जाएगा ठीक है तो यहाँ से आपको पता चला कि उपर जाना और आने वाला कुशन है तो आप क्या करोगे displacement 0 कर दोगे और इस तरह से कर लोगे अगर आप से कहता है कि आप देखो इसमें second वाला लगा के देखते है V square is equal to U square plus 2GH तो U square रदा जाएगा तो V square minus U square is equal to 2GH इस वाले में अब देखो V V कितना है maximum height के लिए कर रहे है यह दूसरा option maximum height के लिए V 0 हो जाएगा तो 0 क्योंकि उपर जाके final velocity 0 हो जाती है U कितना था 98 into 98 is equal to 2 अब G की value याद रखना हमेज़ा minus रखते हैं जब उपर जाता है तो minus का 9.8 into edge तो यहां से height कितने मिलेगी 9.8 के यहां पे decimal खतम करेंगे सुरी यहां पे एगो cut हो गया जब decimal कतम करेंगे तो नीचे 10 आ जाएगा ठीक है तो 9.8 से 9.8 कट जाएगा ठीक है और 2 से कट जाएगा 49 यानि कि 49 कितनी 4 और यह 10 अदर जाएगा 490 यानि कि 490 maximum height और इसमें कितनी दिये 10 सेकंड में 980 मीटर जाएगा तो 10 सेकंड में अभी अपने निकाला था उपर जाके नीचे आएगा इसमें 980 दे रहा है जबकि 490 तो यह भी गलत हो गया आप लोग समझ पा रहे हो अब next देखते हैं अब क्या है कि उसकी गती 5 सेकंड पर 49 मीटर पर सेकंड रह जाएगी तो इसको कैसे करेंगे पहले देख लेते हैं कि V is equal to U plus 80 यह वाला फॉर्मूला लागा क्योंकि सबी options अभी इन चेक कर रहे हैं अब V कितना हो जाएगा V का मतलब 98 इनिसियल है और वो final कितना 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 है 49 तो 49 final रखते है इनिसियल कितना है 98 minus A की value 9.8 into T 5 second कर रहा है तो 5 रख देते हैं तो यहां से यह इधर solve करेंगे तो 98 and 80 रख दिया ठीक है तो इसको solve करेंगे तो कहीं 58 जा 0, 4 59 जा, 45 और 49 तो यह 49 ही हो रहा है ठीक है तो 98 में से 49 गया तो 49 बचा तो 49 is equal to 49 यानि कि option D आपका match हो गया तो D इसका right answer हो जाएगा आप आप लोगों को मैंने बता है सबी आप इनसे 4 question पहला कितने second बात पूछा जाता है यह formation बस यह याद रखना कि acceleration negative रखते हैं उपर जाने के लिए ठीक है इनसा भी मैं अपने रखके देखा तो कोई image नहीं हुए ठीक मुझे ऐसा feel हो रहा है कि इस question के explanation मैं अच्छे से नहीं दे पाया हूँ तो अगर आपको ऐसा हुआ है तो बताना comment में देखो live होता है तो पता चल जाता है बताना तो मैं इसको include और कर लूँगा एक बार लेकिन इसको तयार कर लेना इस questions को क्योंकि ये जरूर पूछे जाते है हो जाता है यार कभी कभी एकिन और किसी नियत बलके अधिन गती कर रहे किसी कड के बिस्थापन x तथा t के बीच का relation इतना है t is equal to इतना दिया है तो कर का पिस्थापन उस छड़ पर बताना है जब velocity 0 है question बड़ा tricky है बड़ा logical है कुछ लड़कों की क्या है आदत हो जाती है कि सर ने बता है ताकि सून ए answer अगर option में है तो वही होता है भाई ये habit अपनी छोड़ दो हाँ most of the time ये सही होता है लेकिन एक बार concept समझो क्या होता है di t is equal to under root x plus 3 ये question कई बार आया है आप practice set उठाऊगे तो कई बार ये मिल जाता है इसकी approach क्या है मैं बताऊ 3 इधर लाओ तो t minus 3 is equal to under root x आब इसका square कर दो तो t minus 3 का whole of square is equal to x अब ये normal question बन गया तो एक बार फिर से लिख देते हैं जब आप उतना करोगे तो x is equal to मिल जाएगा t minus 3 का whole of square दोन और side का square करके ठीक है आप normally इसका velocity क्या होती है ये आपका बेक बराबर होता है विस्थापन बटे समय यानि कि dx बटे dt कर देंगे बिस्थापन बटे समय derivation कर देंगे तो आजाएगा तो इधर क्या आजाएगा 2 t minus 3 derivation करना तो आता है अब आप लोग यहाँ पर देखो कि velocity कितनी बता रहा है 0 बेक 0 होने पर हमें बताना है विस्थापन अब एक बात देखो कि ये 0 होने के लिए यह T कमान कितना होना चाहिए यहाँ 3 होगा तभी तो 3 मैं से 3 जाके 0 बनेगा तभी तो यह बेक 0 होगा यहने कि T is equal to 3 पर आप logical सोचो T is equal to 3 होगा तो velocity 0 हो जाएगी तो T is equal to 3 होने पर velocity 0 दे रहा है यहने कि T कितना है 3 सेकेंड अब यही बिस्थापन ठीक है अब 3 सेकेंड था अब हमें क्या बताना है बिस्थापन, displacement और X था क्या बिस्थापन तो इसी यही तो है बिस्थापन X is equal to T minus 3 का square T की value 3 उठा के रख देंगे तो 3 minus 3 का square करेंगे 0 तो displacement भी 0 हो जाएगा ठीक है, समझ में आगया होगा Next है एक ही पतार्थ के दो गोले जिनकी radius R और 3R है एक द्रब में जिसका गना तो सिगमा है उर्द्वादर नीचे क्योर गिराए जाते है इनके सीमान्त वेगों का अनपाथ बताना है सीमान्त वेग का formula होता है 2 बटे 9 R square इतनी सी अगर बात पता है तो square कर दो तो R से R कर जाएगा 1 और 3 का square करोगी तो 1 is to 9 इसका right answer हो जाएगा और कभी-कभी एक उसके relation पे भी आता है स्यान बल का तो stocks ने नियम दिया था एप is equal to 6 by eta rv तो स्यान बल होता है वो velocity के directly proportional और radius के directly proportional और उसके गुडांग के भी directly proportional होता है ठीक है तो यहाँ से यह आप देखो यह जो question दो देख रहे हैं एक संभाहू तिरभुजवाले most important अब मैं बता तो रहा हूँ इस series में आपको मज़ा आजाएगा मेरे भाई इतने selective question करा हूँ देखो जिसको अच्छे content की कदर है जो जानता है कि अच्छा content क्या है जो एक दो बार paper दे चुका है वो तो समझता है कि यह कैसा content प्रोवाइड करा रहा है लक्चियर फोर्स और जिनको नहीं पता है तो उनके लिए मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ पस आपके support की जरूरत है इस time मुझे थोड़ा आप लोग support करते रहा करो ABC एक संभाहू तिर्भुज है तिर्भुज के प्रतेक seeds पर plus q आवेस रखा है तिर्भुज के केंद्रक पर 226 की दीब्रता क्या होगी एक question है 10 cm भुजा वाले संभाहू तिर्भुज के प्रतेक कोने पर 10 µ कूलाम आवेस वाला कर रखा है निकाएगी इस्थिते जूरजा क्या होगी दोनों question मैंने साथ साथ लिए हैं ध्यान से समझ लेना क्या होता है concept उनका और कैसे इनको अप्रोच करते हैं तो क्या है इसमें first वाला पहले समझते हैं कि एक समझ लेते हैं फिर अगर आपने समझ लिया फिर तो आप एक्जाम में ऐसे एकलिक कर दोगे देखती तो इसके centroid पर बताना है तो यहां से अपन सपोज our distance है अब because centroid है तो एक पिलेटरल है तो यह each corner से उसके distance r होगी यह तो आप सब को पता होगा ठीक है अब क्या है कि is q और q के कारण यहां पर resultant अब क्या है कि यह इधर वर्क करेगी इसको aim नाम दे देते हैं इसको b इसको b तो b तो यह e b ठीक है इधर वर्क करेगी और e इसको c नाम देते है c इधर तो इधर पर जो resultant अपन e r मान लेते हैं तो resultant का क्या formula होता है अब यह पूरा 60 था और यह 30 हो जाएगा क्योंकि यह बाइसक्ट करता है तो 30 30 तो यहां पर 120 हो जाएगा तो यहां पर 2 e b e c बन 20 यही तो resultant होता है एक बार देख लेते हैं क्या हो जाएगा यहां पर यह figure था अपना यह इधर यह इधर तो पहले यहां पर resultant निकालेंगे e r तो वो e b का square प्लस e c का square प्लस 2 e b e c cos 120 कमार माइनस एक बटे दो तो एक बटे दो से दो कट गया और यह दोनों equal हैं तो square होके लेकिन यह माइनस होगा तो एक इससे कट जाएगा तो e b का square आएगा square root खतम होगा तो e b ही आजाएगा यानि कि यहां पर इन दोनों का result e b आया resultant यहां पर b और c का और अब यह दोनों क्या हैं कि हैं तो तीनों equal ही क्योंकि सब पे q है सब की distance r ही है तो यहां से अब क्या होगा कि a जो यहां पर लगाएगा वो इधर की side उपर से लगा रहा है तो यह दोनों opposite लग रहे हैं और dimension opposite है magnitude same है तो कितना हो जाएगा resultant जीरो अब अगर तीबरता पूछी गई तो वो तो 0 हो गई कैसे होई मैंने बता दिया ठीक है अब दोनों question के variation समझ लेना तीबरता 0 होई है कैसे मैंने बता दिया लेकिन अगर आप से निका है कि इस्थेते जूर्जा पूछता है तब वो 0 नहीं होगी ध्यान से देखो कैसे की संभावतिर भोजे ठीक है अब यह संभावतिर भोजे ठीक है यहाँ पर रखा है 10 cm भोजा है इसकी 10 यह भी है 10 यह भी है ठीक है प्रतेक होने पर 10 µ कूलम रखा है 10 µ कूलम 10 one q-2 upon r यानिकी 10 into 10 upon 10 यानिकी 10 into 10 upon 10 plus क्योंकि 3 के लिए हम जोडने पड़ेंगी तो क्योंकि सभी positive है तो सब plus होंगे इन दोनों के कराड़ कितने होगी इसकी और इसके कराड़ 1 upon 4 pi वही same होगी तीनों की same होगी तो हम 1 upon 4 pi epsilon naught common ले लेंगी तो अब तीनों की अगर सेम होगी तो ये कितने टाइमस हो जाएगा ये टैन से टैन तो कटी जाएगा एक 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 तीन बार हो जाएगा ठीक अब एक बटे 45 एपसाले नोट का माहन होता है 9 into 10 to the power 9 into ये तीनों जुड़के तो 27 जूल आ गया अब आई होप आप लोगों को समझ में आ गया हुगए कि क्या difference होता है अगर इस्तेत्य जूर्जा है तो कैसे आप जल्दी से नकाल होगी और कैसे बढ़ाचेत्र पूचा जाता है तो कैसे वो 0 हो जाता है वैसे आप लोगों को वार आता है से हम यह तो होता ही है आप केवल यह देख लेना कि अगर जो डिस्टेंस है और वही माई आवेस है तो फिर आंसर हमे यूज्वली सताइस ही आता है लेकर अगर यह अलग अलग है तो केवल इतने ही आपको ब्रैकेट का कैल्कुलेट करना है यह तो बचे गई आपका यह ब्रैकेट का कैल्कुलेट फर्दर आप लोग कर लेना ठीक है और जो आप देखो क्या है बन वाई बन में सभी लोगा अब जो स्क्वेर वाले में ऐसी दो बनते हैं एक बर्गी के चारो कोनों पर रखने वाला एक प्लस क्यू या माइनस क्यू क्या से जितने भी बैर यह सेने बन वाई बन मैं सबी वीडियो में आपके करवा दूंगा आई प्रॉमिस यू और एक यार मैं आप लोगों से एक क्या कहूं इसको रिक्वेस्ट अपील कि कुछ भी आप लोग समझ लो बस एक मेरे फ्रेंड ने कंसल्ड किया तो आयो I decide कि मुझे यह करना चाहिए कि क्या है कि कोई भी आप campaign है कोई आप चला रहा है कुछ भी mission है उसका free education का या whatever तो अगर आप लोग जानते हो कि अगर आप चाहते हो कि वो smoothly चलता रहे ठीक है तो आप लोगों को मैंने description box में अपने ptm का link दिया है तो voluntarily मतलब स्वेच्छे जो लोग चाहें वो मेरा support कर सकते हो मेरी help कर सकते हो ठीक है कोई emphasize वाला काम नहीं है कोई किसी के उपर pressure नहीं है यह जो free classes है वो हमेशा चलती रहेंगी ठीक है बिलकुल अपनी इच्छा से स्वेच्छा से जो मेरी मदद करना चाहे मुझे support करना च चाहे तो contribute कर सकता है ठीक है 10 रुपए से लेके 100-250 जितने भी जिसकी जितने भी help बन सके वो कर सकता है ठीक है किसी तरह का कोई दवाब नहीं है यह केबल उन लोगों को बता रहा हूं जो मेरी बातों को समझते हैं जो heart to heart connection है अब जो केबल मजे लेते हैं या मेरी इसी बा लोग भी तो ऐसी कोई नीड नहीं है लेकिन जो चाहें वो support कर सकते हैं यह मैं दे दूंगा description में नंबर वहां पर जाके 10-20-50 और जितनी भी जिसकी मन हो तो मेरा support कर सकता है ठीक है और फालतु के please comment मत करना जिससे मैं demotivate हो जाऊं फिर पता है आपको की तैयारी कराने मे अभी एक आपका negative comment फिर मन नहीं होता है यार वीडियो बनाने का तो आप अगर contribute या help नहीं कर सकते हो तो please negativity मत फैलाना ठीक है next question है यदि किसी gas के लिए r is equal to r upon cv is बहुत technical question है इसके लिए आपको अच्छे से कितना समझना पड़ेगा कैसे एक मेर का formula होता है cp minus cv is equal to r करते हैं प्रते एक में cv से divide कर देते हैं तभी तो r upon cv मिलेगा cv से divide कर दिया cv से cv cut हो गया तो cp upon cv is equal to r upon cv कितना है दो बटे 3 तो दो बटे 3 यहां से 1 आएगा यह वन आएगा तो minus का है उदर जाके plus का होगा तो यह आपको मिल जाएगा 3 वन जा 3 और टो 5 by 3 अब cp upon cv आया 5 by 3 अब यह कैसे बताएं कि एक परमाडुक है कि दू परमाडुक है कि त्री परमाडुक है कि देखो इतना screenshot ले लो मैं लिख रहा हूं 5 by 3 cp upon cv cp upon cv आया 5 by 3 कैसे आया मेर के सूतर में हमने पिरते एक पद में cv से भाग दे के calculate कर ल और cv होता है fy2 ठीक है fy2 प्लस बन होता है cv होता है fy2 यह मैं बता चुका हूं ठीक है अब f जहाँ पर क्या है free degree अब एक परमाडुक के लिए 3 होती है दू परमाडुक के लिए 5 होती है बहु परमाडुक के लिए 6 होती है अब आपको अब कहोगे exam में इतना time का है अब आ तो 3 रखेंगे तो 2 बंचा 2 और 3 5 by 2 उपर मिलेगा और अपन में 3 रखेंगे तो 3 by 2 नीचे मिलेगा 2 से 2 गट गया 5 by 3 आपका चेक होके आ गया अब यह सब माइंड में रखेंगे अब सब्सक्राइट में होता तो यहां पर कितना रखते आप 5 रखते तो 5 by 2 तो 7 by 2 होता और वीडियो की length 30 minutes ही रहनी चाहिए नहीं तो फिर interest करतम हो जाता है long वीडियो तो इस तरह से वीडियो आते रहेंगे important selective question previously आपको मैं कराता रहूँगा आपकी help जितनी हो सके की करता रहूँगा मिलते है next वीडियो में और please यार एक request है आप लोगों से कि please वीडियो को एक like ज पलता आपको जरूर मिलेगी thank you